क्या आप जानते हैं कि जब इम्रान हाश्मी मुसीबत में थे तब खिलाडी कुमार यानि के अक्षर कुमार ने उन्हें पूरा सपोर्ट किया था नहीं जानते चले कोई बात नी मैं आपको बताऊंगी पूरी बात इस वीडियो में लेकिन सबसे पहले नमश्कार मैं हूँ जोती पाठेक और आप देख रहे हैं बॉलिवुड स्पाय और अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जली से सब्सक्राइब कर लीजे इसी तरीके के इंफोर्मेशन से अपडेटेट रहने के लिए जी आँ इम्रान हाश्मी कि लिएट पार्टी में उसके बाद दिखा जाये तो इसाल पहले इम्रान हाश्मी आजाध अरे के इद पार्टी में और उसके बाद दिखा जाये थो जब ये बात सुनी अक्षेकुमार की उनिकी बेटे को चैंसर डिटेक्ट हुआ है सारी न्यूस सुनी तब उन्होंने तुरंथ अक्षेकुमार क कॉल की इम्रान थे उनसे पूछा हुझ अन noi तो इम्रान थमे ने कहाा कि हां सबsstाइन फिर अक्षे कुमार ने बोला कि मैं आता हूँ अभी मतलब इम्रान हाश्मी ने फिर मना कर दिया कि नहीं अभी चीज़े कंट्रोल में आप परिशान मत हुए फिर उसके बाद टाइम टू टाइम अक्षे कुमार फोन करते थे जो हाल चाल रहता था वो पूछते थे और बोल इम्रान श्मी बेटे ने इस पूरी बीमारी को मात दे था तब अक्षे कुमार तब मैं मिलने आता हूं अख्षे कुमार बकाइदा गए थे उंके बेटे से मिलने के लिए और बेटा उनका सो रहा था और फिर इम्रान अश्मी से पूछा अक्षिकमाने कि अब तुम्हारे बेटे की उमर कितनी है और उनने बताया चार साथ जी आँ बहुत जादा इमोशनल हो गये थे अक्षिकमार फिर वो वहां से निकल आ है मैं आपको बताना चाहूंगी कि अक्षिकमार के जो पिता जी थे उनकी जो मौत हुई थी वो कैंसर के वज़े से ही हुई थी तो इसलिए शायद वो बहुत जादा इमोशनली अटैश्ट हो गये थे इमराश्मी के बेटे से और वो हमेशा मदद के लिए हम सब जानते हैं पूरी तरीके से खड़ रहते हैं क्या आप से जाना चाओंगे मुझे बताईए क्या आपको यह इंफोमेशन पता थी और अक्षे गुमार के बारे में क्या कहना चाहतें कॉमेंट सेक्शन बताईए और देख तरे यह बॉलिवड स्पाई ऐसे ही अपडेट के लिए